सो, बात है रेमेडियल वास्तु की। अब मैं ये स्टार्टिंग में बोल रहा हूँ, रेमेडी कुछ नहीं होती, कितना अटपटा सा है ना, पूरा जर्नी रेमेडियल वास्तु पे और रेमेडी कुछ होती नहीं है। रेमेडी हमारी अवचिंतन मन से सचेत मन की यात्रा है। हम जो मन में धारण करते हैं, हम जो मन में अपने ख्याल लाते हैं और हम जो फीलिंग्स लाते हैं और उसके माध्यम से जो एनर्जीज क्रिएट होती है, उन एनर्जीज के ऊपर काम करते हुए हम जब अपनी मंजिल को तय करते हैं, अपने लक्ष्य को तय करते हैं, वो एक्चुअली Remedies होती हैं। बाकी जितने भी इक्विपमेंट्स होते हैं, जितने भी पदार्थ होते हैं, वो सारी चीजें हमें हेल्प करती हैं उनको प्राप्त करने में। That's it, इतना ही काम है। अगर हम इन सबको बैलेंस करना सीख जाएं तो रेमेडी अपने आप होनी शुरू हो जाती है। We are nobody in this world to do any remedies. It is all divine force, it is all God gift, it is all blessings of the our gurus, everybody's gurus. क्योंकि क्षमता उन्हीं में ही है जो कुछ कर सकते कर सकते हैं। हम तो सिर्फ फॉलोअर्स हैं, हम प्रयास कर रहे हैं। उस प्रयास के माध्यम से बहुत सारी एनर्जीज को हम कोशिश करते हैं कि अपने अपने आप को बैलेंस कर सके, अलाइन कर सके उन एनर्जीज के दायरे में। हम एनर्जीज को बैलेंस नहीं कर सकते, we can balance our self. हमारा कंट्रोल हमारे पे है, हमारी एनर्जीज के जो कॉस्मिक एनर्जीज पे हमारा कंट्रोल थोड़ी है। They are universals, they are very powerful. हम सिर्फ अपने आप को कंट्रोल कर सकते हैं, हम अपने पंच तत्व को कंट्रोल कर सकते हैं। अगर हमने अपने पंच तत्व को कंट्रोल करने की थोड़ी भी क्षमता दिखाई, कोशिश करी, मार्ग पे चले, हमारा अवचेतन मन कंट्रोल होता है, उसको राह मिलती है, हमारी Remedies शुरू हो जाती है वहीं से होनी। एक्चुअली तो बाकी जितनी भी चीजें हैं, बाकी जितने भी पदार्थ हैं, वो सारी उस यात्रा में हेल्पफुल और स्पोर्ट्स सिस्टम का काम करते हैं। सबको पता है पांच पंच तत्व होते हैं, पांच पंच तत्व, अग्नि, पृथ्वी, वायु, जल और आकाश। ये बात सबको पता है। पूरा शरीर उससे बना है, जगत पंच तत्व से बना है, पूरा वातावरण, पूरा यूनिवर्स पंच तत्व से बना है। तो who are we to control पंच तत्व? हम अपनी बॉडी को कंट्रोल कर ले तो बड़ी बात है। अब पंच तत्व के अंदर कुछ एलिमेंट्स होते हैं हमेशा, साउंड, पांच जो हमारी इंद्रियां होती है मेन, साउंड सुनना, टच करना, शेप आकार, टेस्ट और खुशबू स्मेल। ये पांच पंच तत्व में पांच तरह के एलिमेंट होते हैं जो कि हमारे को अपने पूरे सिस्टम में नजर आते हैं और जिनकी परख करके हमारे को थोड़ा थोड़ा अलाइनमेंट करना ही ये पूरा का पूरा पंचतत्व बैलेंसिंग एक्ट है, जो लोग कई रेकी के माध्यम से करते हैं, कोई चक्रास के माध्यम से करते हैं, कोई क्रिस्टल्स के माध्यम से करते हैं, कोई किसी और माध्यम से करते हैं। अल्टीमेटली होते यही पांच चीजें हैं, पांच सेंसेस हैं, जिनको कंट्रोल करके हम अपने पंचभूत को कंट्रोल करने की प्रयास करते हैं। हम सिर्फ प्रयास करते हैं, बाकी करना कराना तो मालिक के हाथ में, जब तक वो नहीं चाहेगा तब तक हमें कुछ नहीं प्राप्त होता। इसके हिसाब से अगर हम देखें, पांच एलिमेंट में सबसे जो पांचों एलिमेंट होते हैं वो होते हैं अर्थ। पांचों जो सेंसेस होती हैं वो होती हैं अर्थ के अंदर। अर्थ के अंदर sound, touch, shape, taste, smell पांचों होती है। इसलिए जो व्यक्ति का अर्थ बहुत स्ट्रांग होता है वो व्यक्ति को इन सेंसेस का कंट्रोल बहुत स्ट्रांग होता है और वो ग्राउंडेड पर्सनैलिटी होता है, वो ग्राउंडेड पर्सनैलिटी होता है। और जिसमें सिर्फ एक ही सेंस होती है साउंड, वो होती है स्पेस। इसीलिए मेडिटेशन स्पेस से होता है, क्योंकि ध्वनि जो होती है वो मेडिटेशन का पार्ट है। बाकी रह गई तीन। वाटर में चार सेंसेस होती हैं। वाटर में स्मेल नहीं काउंट होता, rest everything counts in water, that is sound, touch, shape and taste counts in water. And fire के अंदर टेस्ट और स्मेल काउंट नहीं होता, which means fire have sound, touch and shape, and then the air which have sound and touch. अब हम धरती पे रहते हैं, धरती पे रहते हुए पंच महाभूतों का आ, हमारा शरीर बना है। यूनिवर्स में हम उसके साथ रहते हैं। पूरा यूनिवर्स ब्रह्मांड की क्रिएशन पंच महाभूत से हुई है। इन फाइव सेंसेस को हमारे को अपने जीवन के साथ चलाना है और इन इन सेंसेस को चलाने के लिए हमारे को इन सेंसेस के ऊपर अपना कंट्रोल स्ट्रॉन्ग करना है और इस कंट्रोल को स्ट्रॉन्ग करने के साथ साथ हमें अपनी दिशाओं को समझना है, तो हम अपनी वास्तु को कंट्रोल में लाने की कोशिश कर सकते हैं, प्रयास कर सकते हैं। क्योंकि हम सब लोगों की बॉडी आकार जैसा है, जैसा हमारा सबका बॉडी आकार है वैसा हमारा घर का वास्तु हमें प्रदान होता है। और हमारे घर के वास्तु में जो चीजों की कमियां होती हैं, जिन जगहों पे गैप्स होते हैं, वो उसकी भरपूर हमारी बॉडी करती है विकारों के रूप में। हमारे को जो नाना प्रकार के विकार आते हैं, तकलीफें, बीमारी, रिलेशंस की इश्यूज और नाना प्रकार की समस्याएं जो आती हैं, उन सब की भरपाई हमारी बॉडी कर रही होती है हमारे भवन के दोषों के बदले में।
इसीलिए वास्तु की इंपॉर्टेंस आ जाती है, ताकि हमारी बॉडी, हम अपनी बॉडी से कनेक्ट करते हैं, हमारी बॉडी को तकलीफ कम हो, हमारी चेतना को, हमारी काया को तकलीफ कम हो, हमें इस दुनियावी मेटेरियलिस्टिक वर्ल्ड में रहते हुए थोड़ा इजी गोइंग लाइफ हो जाए, इसलिए हम अपना वास्तु को कंट्रोल करने की कोशिश करते हैं। ब्राह्मण अपने घर के वास्तु को, अपने आसपास के वास्तु को, ऑफिस के वास्तु को, अपने जितने भी आसपास के क्षेत्र है उन सब जिसपे हम बिलोंग करते हैं, जहां से हम कनेक्ट करते हैं, उन सबको कंट्रोल बैलेंस करने की कोशिश करते हैं, ताकि हमारी जो काया है वो निरोगी या कम तकलीफ से जीवन को अच्छे से व्यतीत कर सके।